हेलो एवरीवन, आप लोगों का स्वागत है मेरे एक और वीडियो में। आज का जो टॉपिक होने वाला है वो होने वाला है NCERT science set number उनतीस। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। इस वीडियो में हम सब क्वेश्चन नंबर दो सौ इक्यासी से लेकर के क्वेश्चन नंबर दो सौ नब्बे तक देखेंगे। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे आप सब। इसका पीडीएफ अगर आपको पाना है तो टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर जरूर ज्वाइन कर लें। मैं डेली आप सबको पूरे साल NCERT करवाऊंगा, क्लास सिक्स से लेकर के क्लास टेन तक साइंस की, क्लास सिक्स से लेकर के क्लास ट्वेल्व तक ज्योग्राफी की, और इलेवन ट्वेल्व आपका इकोनॉमिक्स का होगा, और इलेवन ट्वेल्व हिस्ट्री का होगा, और इलेवन ट्वेल्व पॉलिटी का होगा। ठीक है, इतना आपको कंपलसरी है करना अगर आप बीपीएससी इवन आप कोई भी एग्जाम की तैयारी करते हैं तो। ठीक है, चलिए पहले क्वेश्चन से आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन नंबर है दो सौ इक्यासी, फिटकरी गंदले पानी को किस प्रक्रिया द्वारा स्वच्छ करती है? तो इसका आंसर हो जाएगा स्कंदन। रासायनिक स्कंदन की प्रक्रिया द्वारा गंदे जल को स्वच्छ जल में परिवर्तित किया जाता है। फिटकरी को गंदे जल में मिलाने पर जल शोधन क्रमशः स्कंदन, उन्नयन तथा अपसादन के द्वारा होता है। परिणामतः स्वच्छ जल प्राप्त होता है। आप अगर गांव में रहते हैं तो गांव में कुएं में क्या किया जाता है, बहुत सारे फिटकरी डाल दिए जाते हैं ताकि कुआं का पानी साफ रहे और उसमें जितने भी कीटाणु हैं वो मर जाए। तो फिटकरी गंदले पानी को किस प्रक्रिया द्वारा स्वच्छ करती है? तो इसका आंसर हो जाएगा स्कंदन। क्वेश्चन नंबर 282, भारी जल का रासायनिक फार्मूला क्या है? आंसर हो जाएगा डी टू ओ। तो भारी जल एक्चुअल में क्या होता है? तो भारी जल हाइड्रोजन के समस्थानिक ड्यूटेरियम का ऑक्साइड होता है, इसको ड्यूटेरियम ऑक्साइड कहा जाता है। भारी जल का रासायनिक फार्मूला डी टू ओ होता है। भारी हाइड्रोजन का रासायनिक सूत्र डी टू होता है। डी टू ओ रंगहीन, गंधहीन तथा स्वादहीन होता है। इसका सापेक्ष घनत्व 1.1 तथा हिमांक साधारण जल से थोड़ा अधिक होता है। सबसे इंपॉर्टेंट लास्ट वाला लाइन है, हैवी वाटर का प्रयोग यानी भारी जल का प्रयोग परमाणु ऊर्जा संयंत्र में मंदक व शीतकाल दोनों के रूप में किया जाता है। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट है, सबसे नीचे वाला और इसका सूत्र। ठीक है, तो भारी जल का रासायनिक फार्मूला डी टू ओ हो गया, ड्यूटेरियम ऑक्साइड। और ये किसका समस्थानिक होता है? तो ये देखेंगे आप हाइड्रोजन का एक प्रकार है, यानी ये जल के साथ हाइड्रोजन को मिला देंगे तो समस्थानिक क्या हो जाएगा, ड्यूटेरियम ऑक्साइड। और इसका प्रयोग कहाँ होता है? तो परमाणु ऊर्जा संयंत्र में मंदक व शीतकाल दोनों में किया जाता है। बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर 283, किसमें न्यूट्रॉन नहीं होता है? तो आंसर हो जाएगा हाइड्रोजन। हाइड्रोजन के बारे में एक दो बात आप याद रखेंगे। हाइड्रोजन का परमाणु क्रमांक एक होता है। साधारण हाइड्रोजन समस्थानिक प्रोटियम में कोई न्यूट्रॉन नहीं होता है। भारी हाइड्रोजन समस्थानिक ड्यूटेरियम, जो भी हम सब पिछले क्वेश्चन में देख रहे थे, उसमें न्यूट्रॉन होता है, जबकि अत्यंत भारी हाइड्रोजन समस्थानिक ट्राइटीनियम में दो न्यूट्रॉन होता है। यानी जो साधारण हाइड्रोजन होगा उसमें कोई न्यूट्रॉन नहीं होगा, ठीक है।
भारी हाइड्रोजन में न्यूट्रॉन होगा और सबसे भारी हाइड्रोजन में दो न्यूट्रॉन होगा, ये आप याद रखेंगे। तो किसमें न्यूट्रॉन नहीं होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा हाइड्रोजन, और हाइड्रोजन का परमाणु क्रमांक एक होता है। क्वेश्चन नंबर 284, हाइड्रोजन को जलाने से क्या बनेगा? तो इसका आंसर हो जाएगा पानी। ये तो बहुत बार एग्जाम में आया है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। हाइड्रोजन बिना हवा की उपस्थिति में नहीं जल सकती है। यदि हवा की उपस्थिति में हाइड्रोजन को जलाया जाएगा तो वह ऑक्सीजन के साथ प्रतिक्रिया कर जल का निर्माण करेगी, यानी वाटर बनाएगी। यानी हाइड्रोजन को जलाने पे क्या प्राप्त होता है? तो पानी प्राप्त होता है, जिसका सूत्र होता है एच टू ओ, ठीक है। नंबर 285, किस गैस को स्ट्रेंजर गैस कहते हैं? इसका आंसर हो जाएगा जेनॉन। हवा से भारी जेनॉन गैस है, परमाणु क्रमांक इसकी चौवन होती है। इस गैस की खोज विलियम रॉमसे एवं मॉरिस ट्रेवर्स ने अठारह सौ अंठानवे ईस्वी में किया था। इसकी वायुमंडल में मात्रा कम होती है, मतलब बहुत ही कम है, तो जेनॉन को बोला जाता है स्ट्रेंजर गैस, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आएगा आपके एग्जाम में, किस गैस को स्ट्रेंजर गैस कहते हैं? तो आंसर हो जाएगा जेनॉन, जिसका परमाणु क्रमांक 54 है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 286, पुदीना आप सब जरूर देखे होंगे। तो पुदीना के किस भाग में तेल का अधिकतम प्रतिशत पाया जाता है? इसका आंसर हो जाएगा पत्ती। पुदीना ओकरिया मेंथॉल तेल मुख्यतः पुदीने के पत्ती के भाप आसवन द्वारा प्राप्त किया जाता है। तो ये वाला जो टर्म है भाप आसवन, ये आप याद रखेंगे क्योंकि इसी से प्राप्त करते हैं हम सब पुदीने से निकला हुआ ऑयल, जिसको पुदीना ओक्रिया मेथनॉल तेल बोल, बोलते हैं, मतलब मेथनॉल तेल बोला जाता है मुख्यतः। तो पुदीने के पत्तियों के भाप आसवन द्वारा प्राप्त किया जाता है। पुदीने का वैज्ञानिक नाम मेंथा आवेसिस है, ठीक है, तो इसलिए इसको मेंथॉल बोला जाता है। तो 286 का आंसर हो जाएगा पत्ती। क्वेश्चन नंबर दो सौ सतासी, फसल लैंगिक विधि क्या है? इसका आंसर हो जाएगा फसलों उत्पादन के लिए पोषक तत्वों की आवश्यकता जानने के लिए पौधे का विश्लेषण। अब इस विधि में एक्चुअल में क्या किया जाता है? तो इस विधि में तीन महीने के बाद प्रत्येक पाँच सप्ताह के अंतराल पर फसलों के नमूने इकट्ठे किए जाते हैं। इस नमूनों की जांच की जाती है, जिसके आधार पर उसमें पोषक तत्वों की मात्रा ज्ञात कर ली जाती है। यानी उस फसल में कितना पोषक तत्व है उसकी मात्रा ज्ञात कर लेना ही फसल लैंगिक विधि कहलाता है। क्लीमेंट ने 1960 में फसल लैंगिक के द्वारा फसलों में आवश्यक पोषक तत्वों का विश्लेषण किया था। तो ये नाम आप याद रखेंगे, क्लीमेंट ने 1960 में फसल लैंगिक विधि द्वारा पौधों में क्या किया था, पोषक तत्वों का विश्लेषण किया था। क्लीमेंट नाम याद रहना चाहिए। और फसल लैंगिक विधि I think आप सब समझ गए होंगे। इसमें एक्चुअल में क्या किया जाता है ना कि तीन महीने के बाद कितना पौधा ग्रोथ हुआ, उस ग्रोथ के बाद उसमें कितने पौष्टिक तत्व बचते हैं वो जांच कर लिए जाते हैं, जिससे कि एक अंदाजा रहता है कि उस फसल में कितना पौष्टिक तत्व है, उस अनाज में आपको कितना पौष्टिक तत्व मिलने वाला है, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 288, शीत भंडारों में फलों तथा साग सब्जियों का अपघटन कैसे हो जाती है? तो इसका आंसर हो जाएगा धीमा हो जाता है। देखिए शीत भंडार क्या होता है, तो एक फ्रिज टाइप है, रूम जिसको बोल सकते हैं, तो वहाँ पे बहुत सारे फल सब्जी वगैरह को इकट्ठा कर लिया जाता है ताकि बहुत दिन तक चले। तो अब ये क्या होता है, तो शीत भंडारों में फलों तथा साग सब्जियों की अपघटन क्रिया धीमी हो जाती है, अतः इनका उपयोग कई दिनों तक किया जा सकता है। शीत भंडारों में इन्हें 10 डिग्री सेंटीग्रेड से लेकर के 15 डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर रखकर परिरक्षित किया जाता है, जिसके द्वारा सूक्ष्मजीव नहीं मरते हैं किंतु उनकी सक्रियताएं कम हो जाती है। ठीक है, तो शीत भंडारों में फलों तथा साग सब्जी का अपघटन जो है वो धीमा हो जाता है। अपघटन मतलब एक्चुअल में कुछ होता नहीं है, अपघटन मतलब होता है सड़ना, तो यानी सड़ना धीमा हो जाता है, जल्दी सड़ेगा नहीं शीत भंडारण में, जिससे वो सब्जी हो या फल हो वो ज़्यादा दिन तक चलता है। और इसका टेम्परेचर आप याद रखेंगे 10 डिग्री सेंटीग्रेड से लेकर के 15 डिग्री सेंटीग्रेड तक। ठीक है, चलिए 289 क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 289 देख लेते हैं हम सब, दो सौ नवासी, निषेचन की क्रिया कहाँ पर होती है? तो इसका आंसर हो जाएगा अंडा वाहिनी में। निषेचन की क्रिया अंडा वाहिनी में संपन्न होती है। यहाँ नर के शुक्राणु तथा मादा के अंडाणु में निषेचन क्रिया के द्वारा युग्मज का निर्माण होता है, जो कि द्विगुणित होता है और विकास कर शिशु का निर्माण करता है। मनुष्य में जन्म का समय निषेचन के बाद आदर्श रूप से दो सौ छियासठ दिन या अड़तीस सप्ताह का होता है। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है आपका एग्जाम के लिए। इसके ऊपर मैं अलग से डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा क्योंकि इसमें हार्मोन का भी अत्यंत भूमिका है। इसके अलावा जितना भी ये जनन चैप्टर है इसके ऊपर मैं अलग से डिटेल में बात करूंगा और टॉपिक वाइज जो भी टेस्ट हो रहा है उसको भी आप देंगे तो सारा क्वेश्चन बन जाएगा। ठीक है, NCERT सेट 29 का आखिरी क्वेश्चन 290 नंबर है। क्या प्रकाश संश्लेषण क्रिया के लिए ऑक्सीजन की उपस्थिति की आवश्यकता होती है? तो इसका आंसर हो जाएगा नहीं, क्योंकि इसमें ऑक्सीजन तो पेड़ पौधे खुद ही हम सबको देते हैं, तो उस टाइम प्रकाश संश्लेषण क्रिया के दौरान ऑक्सीजन की उपस्थिति की आवश्यकता नहीं पड़ती है। चलिए देखते हैं प्रकाश संश्लेषण क्रिया। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में पौधे अपने हरे रंग वाले अंग जैसे पट्टी द्वारा सोच के प्रकाश, सूर्य के प्रकाश होगा वहां पे, सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में वायु से कार्बन डाइऑक्साइड तथा भूमि से जल लेकर जटिल खाद्य पदार्थ जैसे कार्बोहाइड्रेट का निर्माण करते हैं और ऑक्सीजन गैस बाहर निकालते हैं। ठीक है, पौधे की प्रकाश संश्लेषण की क्रिया से निकली समस्त ऑक्सीजन जल से प्राप्त होती है, उसे जो जल आप डालते हैं उसी से प्राप्त होती है। ये था NCERT science set number 29। आपको कैसा लगा वीडियो कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। इसका पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वहां से जाकर के जरूर ज्वाइन कर लें ताकि आपको पीडीएफ में मिल जाए। और टेलीग्राम चैनल पे अगले साल से यानी 1 जनवरी 2024 से जीके का टेस्ट भी शुरू हो रहा है, तो उसको भी आप अटेम्प्ट करने की आवश्यक कोशिश करेंगे और अटेम्प्ट करेंगे। ठीक है, तो जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, bye bye, take care and God bless you to all.